नमस्कार, स्वागत है आपका डेली थर्टी में। आज की तारीख है 26 मई 2020 और आज के डे थर्टी का टॉपिक है रक्त परिसंचरण। रक्त परिसंचरण के साथ में हम देखेंगे करंट अफेयर, जैसा कि रोज हम देखते हैं। रक्त परिसंचरण के यहाँ पर हम 20 क्वेश्चन देखेंगे और 10 क्वेश्चन हमको देखने हैं करंट अफेयर के। टोटल हम यहाँ पर 30 क्वेश्चन देखेंगे, जैसा कि हम रोज देखते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रक्त परिसंचरण उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि शरीर में इंपॉर्टेंट है, वैसे ही एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। अगर शरीर में रक्त में गड़बड़ी पाई जाएगी तो कई प्रकार की बीमारियां होंगी, और अगर आप एग्जाम में भी रक्त पे प्रश्न गलत करके आएंगे, सरल प्रश्न होते हैं, तो वहां पर भी बीमारियां कैसी होंगी, फेल होने वाली बीमारी, कम मार्क्स आने वाली बीमारी, बॉर्डर लाइन पर चले जाने वाली बीमारी। तो इन बीमारियों से बचने के लिए IAS Prep के साथ आप बने रहिए। ऐसे टॉपिक हम लाते रहेंगे, आप पढ़ते रहिए और जल्दी ही एग्जाम को पास करिए और धीरे से निकल जाइए अपनी सर्विस में। पहला प्रश्न, रक्त की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी सही नहीं है? रक्त की यहां पर विशेषताएं दी हैं। यह एक तरल संयोजी ऊतक है। पहला, यह बिल्कुल सही है, यह संयोजी ऊतक होता है और तरल होता है, ठोस तो होता नहीं रक्त, जब जम जाता है पपड़ी बन जाती है तब वो ठोस होता है। यह रंगहीन, अपारदर्शी, गाढ़ा, क्षारीय व स्वाद में नमकीन होता है। रक्त का कलर होता है, लाल रंग का रक्त होता है और ये गहरे लाल रंग का होता है। तो यहाँ पे दिया है रंगहीन, थोड़ी सी मिसप्रिंट हुई लेकिन ये रंगहीन ही है, तो ये दूसरा गलत हो जाएगा क्योंकि इसका रंग होता है। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में पांच से छह लीटर रक्त पाया जाता है, ये भी बिल्कुल सही है, ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। और पुरुषों की तुलना में महिलाओं में आधा लीटर कम रक्त पाया जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। ये अलग अलग चार प्रश्न आपके तैयार हो रहे हैं और यहां पर भी अगर इसको तोड़ा जाए तो पांच छह प्रश्न आपके तैयार हो रहे हैं। तैयारी ऐसी करिए, ऐसा पढ़िए, कम समय में इस तरीके से पढ़िए जो आपके काम आए। बी ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मनुष्य की रक्त कोशिकाएं पूरे जीवन काल में कभी नष्ट नहीं होती हैं, पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट है लाल अस्थिमज्जा, रेड बोन मैरो, लसिका ग्रंथियों यानी कि लिम्फेटिक ग्लैंड्स जो होती हैं और स्प्लीन यानी जो प्लीहा होता है में रक्त कोशिकाओं का निर्माण होता है। रक्त कोशिकाएं इसमें बनती हैं, इन तीनों में बनती हैं, ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन ये जो लिखा हुआ है कि मनुष्य की रक्त कोशिकाएं कभी नष्ट नहीं होती, ये गलत है। कोशिकाएं हमेशा परिपक्व परिपक्व होती रहती हैं और जब मेच्योर हो जाती हैं तो वो नष्ट हो जाती हैं और फिर नई रक्त कोशिकाओं का जन्म होता है। तो पहला ये गलत है, दूसरा सही है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त के कार्य हैं, क्या कार्य होते हैं? पोषक पदार्थों का परिवहन, सही बात है। पोषक पदार्थों का यह परिवहन करता है। शरीर में अंतः वातावरण का समस्थिकता नियंत्रण ये करता है, ये भी बिल्कुल सही बात है। कार्बन डाइऑक्साइड का ये परिवहन करता है, ये भी सही है। ऑक्सीजन का अगर दे दिया जाए परिवहन, वो भी सही है। शरीर की सफाई, यहाँ पर चौथा ऑप्शन मतलब चौथा पॉइंट है, ये भी सही है। इस तरीके से ये सारे काम तो रक्त करता ही है, अन्य बहुत सारे पदार्थों का भी ये परिवहन करता है, रोगों से सुरक्षा प्रदान करता है, शरीर का ताप नियंत्रण रक्त करता है। क्या नहीं करता है रक्त? रक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए खून बहुत जरूरी होता है। अगर कैसे कहते नहीं है कि हमारा खून जल जाता है, यानी बहुत महत्वपूर्ण चीज है, तभी तो जलने की बात करते हैं। और तो नहीं कहते हमारा फैट जल जाता है, हमारे आंसू सूख जाते हैं, इस तरीके की बात नहीं होती है ना। मजाक की बातें हैं, लेकिन आपको याद करा देंगी ये सब। शरीर का तापमान नियंत्रण भी ये करता है, आनुवंशिक भूमिका भी इसकी है, शरीर की सफाई में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस तरीके से यहां पर क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लाल रक्त कणों का जीवन काल औसतन 120 दिन होता है। वयस्क पुरुष में इसकी मात्रा महिलाओं की तुलना में कम होती है। ये दो स्टेटमेंट है। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है, दो भागों से बना होता है, प्लाज्मा और रुधिर अणु इसमें पाए जाते हैं। ये जो लाल रक्त कणिकाएं हैं, लाल रक्त कणिकाएं यानी आरबीसी, ये हमारे शरीर में लगभग एक घन मिलीमीटर में 50 लाख की संख्या में पाई जाती हैं और इनका औसतन जीवन काल 120 दिन होता है। लेकिन ये जो दूसरा स्टेटमेंट है कि वयस्क पुरुष में इसकी मात्रा औसतन 5 मिलियन और महिलाओं में 4.5 मिलियन होती है, तो पुरुषों में ज्यादा होती है, कम नहीं होती है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, पहला सही हो जाएगा। इस तरीके से सही उत्तर ए हो जाएगा, केवल एक सही है। अगला प्रश्न, श्वेत रक्त कण के बारे में असत्य कथन है। कौन सा कथन असत्य है? गलत कथन आपको बताना है। श्वेत रक्त कण का जीवन काल जो होता है वो 1 से 4 दिन का होता है। ये बिल्कुल सही बात है। जो श्वेत रक्त कण है ये एक मिलीमीटर में, एक घन मिलीमीटर में 8000 की संख्या में पाए जाते हैं। 1 से 4 दिन तक इनका जीवन काल होता है। शरीर में जो ये काम करते हैं, आगे इस पे स्टेटमेंट है कि यह शरीर में किसी भी प्रकार के रोगाणु को प्रवेश करने से रोकता है, संक्रमण स्थल पर पहुंचकर रोगाणु को नष्ट कर देता है। ये भी बिल्कुल सही है। और अगला है कि किसी रोग के आक्रमण होने पर इनकी संख्या में कमी हो जाती है। अब जब ये रोकते हैं, संक्रमण स्थल पर पहुंच के रोगाणु को नष्ट करते हैं, तो अगर रोकना है तो आपको जैसे किसी को गांव में आने से या अपने मोहल्ले में आने से या अपने घर में आने से, अपने कमरे में आने से रोकना है तो क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा संख्या में आप जाएंगे उसको रोकने के लिए। ऐसा तो होगा नहीं कि कम संख्या, चलो भाई 10 लोग थे तो 2 ही लोग चले जाएं, ज्यादा से ज्यादा में जाते हैं, ठीक है ना। कुछ बाहुबली आपको नहीं बनना है तो पिट के नहीं आना है तो, तो ये भी ऐसा ही करेंगे, तो कमी क्यों होगी, इसमें वृद्धि होगी, तो ये गलत हो जाएगा और सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
साइंस जो हम अपने आसपास देखते हैं वैसी ही कुछ होती है, और साइंटिफिक जो चीज़ें होती हैं, प्रकृति ने जो चीज़ें बनाई हैं, वो जैसा कि हम समाज में देखते हैं, जैसा कि हमारा अनुभव होता है वैसी होती है। उनसे रिलेट कर गए अगर आप, तो हर हाल में आप उसको समझ गए, और अगर रिलेट नहीं कर पाए तो रट के कहाँ तक काम चलेगा। रटना भी पड़ता है, समझना भी पड़ता है, तभी काम बन पाता है। रक्त पट्टिकाओं के संदर्भ में असत्य कथन आपको बताना है। ये रक्त पट्टिकाएं क्या होती हैं? सबसे पहले तो कोई सोच के ये बताए कि रक्त पट्टिकाएं क्या है। प्लेटलेट्स का नाम आपने सुना है? वन मिनट, ये कुछ गड़बड़ हो जाता है कभी कभी, इसको मैंने हटा दिया। प्लेटलेट का आपने नाम अगर सुना है, जो जब डेंगू का बुखार आता है ना, तो क्या कहते हैं कि प्लेटलेट्स की संख्या कम हो गई। तो जो प्लेटलेट्स का नाम आपने सुना है उसी को हिंदी में रक्त पट्टिकाएं कहा जाता है। प्लेटलेट्स, यही रक्त पट्टिकाएं होती हैं। तो रक्त पट्टिकाएं केवल मनुष्य तथा अन्य स्तनधारियों के रक्त में ही पाई जाती हैं। मैंने अक्सर आपसे कहा है कि जहां पर केवल शब्द आता है तो गलत होता है, लेकिन मैं ये भी बोलता रहता हूं कि हमेशा गलत नहीं होता है। उसी का ये मैं उदाहरण यहां पर लेकर आपके सामने आया हूं कि रक्त पट्टिकाएं केवल मनुष्य और अन्य स्तनधारियों के रक्त में ही पाई जाती हैं, तो ये सही है, स्तनधारियों में पाई जाती हैं। इसका सामान्य जीवन काल लगभग एक महीने होता है। तो इसका सामान्य जीवन काल एक महीने का नहीं होता है। इसका जो सामान्य जीवन काल होता है वो एक सप्ताह का होता है, वन वीक का होता है। तो ये दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, यही सही उत्तर हो जाएगा बी। और इसका मुख्य कार्य रक्त में स्कंदन में थक्का बनाने में मदद करना है। और एक माइक्रोलीटर रक्त में इसकी मात्रा कितनी होती है? डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख के बीच में। तो जीरो पॉइंट वन फाइव से जीरो पॉइंट फोर फाइव मिलियन तक इनकी संख्या होती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रक्त प्लाज्मा का हल्का पीला रंग मुख्यतः बिलिरुबिन के कारण होता है। क्या यह सही बात है? बिल्कुल सही बात है। रक्त प्लाज्मा का रंग जो होता है, यहां से एक प्रश्न और तैयार करिए, वो पीला होता है, लेकिन हल्का पीला, गाढ़ा पीला नहीं। और इसका जो कारण होता है इस रंग का, वो बिलिरुबिन के कारण इसका रंग का पीला होना पाया जाता है। रक्त प्लाज्मा में स्थित फाइब्रिनोजन जमकर रक्त का थक्का, जो क्लॉटिंग होती है, उसको बनाने में मदद करता है। ये भी बिल्कुल सही है, अलग से भी ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, दोनों सही है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। प्लाज्मा के बारे में अगर हम थोड़ी सी बात और कर लें तो ये रंगहीन द्रव है, हल्के पीले रंग का होता है, हल्का पीला रंग बिलिरुबिन के कारण होता है। रुधिर का लगभग 50 से 55% भाग इसी से निर्मित होता है, रक्त प्लाज्मा से। ध्यान रखिएगा, एक प्रश्न ये अलग से है। मनुष्य में किसकी कमी के कारण रक्तहीनता रोग हो जाता है? एनीमिया आपने सुना है ना, एनीमिया खास करके जो महिलाएं हैं और जो लड़कियां हैं उनमें एनीमिया रोग होता है। तो एनीमिया यानी कि खून की कमी का जो कारण है वो क्या होता है?
लाल रक्त कण के कोशिका द्रव्य में एक प्रोटीन वर्णक और लोहा जो होता है जिसे हीमोग्लोबिन कहा जाता है, और इसी के कारण रक्त का रंग भी लाल होता है। एक प्रश्न ये भी तैयार करिए कि रक्त का जो रंग लाल होता है, लाल रंग किस कारण से होता है? हीमोग्लोबिन के कारण होता है। रक्त संचालन क्रिया के दौरान यह फुफ्फुस में ऑक्सीजन देता है और ऑक्सी हीमोग्लोबिन में ये बदल जाता है। यहाँ पर जो बात हो रही है कि ये एनीमिया किस कारण से होता है, तो मनुष्य में चाहे विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो, ये बी ट्वेल्व ऐसे लिखना चाहिए सही, इसमें ऐसे लिखा है, कोई दिक्कत नहीं, कभी-कभी ऐसा भी आपको, लेकिन सही रूप इसका ये बी ट्वेल्व ऐसे होगा, नीचे साइड में, राइट साइड में, डाउन बॉटम में लिखा जाता है। और फोलिक अम्ल, चाहे विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो चाहे फोलिक अम्ल की कमी हो, किसी भी एक की कमी, यानी उपयुक्त दोनों में से किसी की भी कमी होगी तो एनीमिया हो जाएगा। सी ऑप्शन इसका ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किसे आरबीसीज का कब्रगाह कहा जाता है? जो आरबीसी हैं उनका कब्रगाह किसे कहा जाता है? लाल रक्त कणिकाएं, आप जान रहे हैं ना, लाल रक्त कण में कोशिका द्रव्य में एक प्रोटीन वर्णक लोहा जो ये सब पाया जाता है, ये सब तो आप जान ही गए। जो धीरे धीरे ये आरबीसीज पुरानी हो जाती हैं, कमजोर पड़ जाती हैं, तो आरबीसीज की मृत्यु हो जाती है। और आरबीसीज की जो मृत्यु होती है ये यकृत में, प्लीहा में और अस्थिमज्जा में हो जाती है। इन्हीं तीनों में से कहीं पर होती है। तो यहाँ पर भी हो सकती है, यहाँ पर भी हो सकती है, अस्थिमज्जा में और प्लीहा में। तो उपयुक्त सभी को, इन तीनों को आरबीसीज का कब्रगाह कहा जाता है। यहाँ पर तो तीनों दे दिया गया है, लेकिन हो सकता है आपसे किन्हीं इनमें से एक को देखकर प्रश्न पूछ लिया जाए, तैयार रखिएगा। अगला प्रश्न, रक्त प्लाविका, ये भी नाम है, नया नाम आपको सुनाई दे रहा होगा हिंदी में, प्लाज्मा जिसे कहते हैं ना, ये ब्रैकेट में खैर लिखा भी हुआ है। तो ये जो प्लाज्मा है, प्लाज्मा में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो रक्त प्लाविका मतलब प्लाज्मा जिसमें रक्त तैरता है, कौन सा प्रोटीन इसमें पाया जाता है? फाइब्रिनोजन, ये सारे प्रोटीन के ही नाम है, इलास्टिसिन, गोसिपिन, ग्लाइडिन, लेकिन जो फाइब्रिनोजन होता है ये रक्त प्लाज्मा में पाया जाता है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और फाइब्रिनोजन जो होता है ये धागों के समान जाल की तरह, जाल सरीखी रचना इनकी होती है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कार्ल लैंडस्टीनर ने रुधिर वर्ग का पता लगाया था। आपसे हो सकता है पूछा जाए रुधिर वर्ग का पता किसने लगाया था? कार्ल लैंडस्टीनर ने, बिल्कुल सही उत्तर है इसका। श्वेत रक्त कण में पाई जाने वाली ग्लाइकोप्रोटीन के कारण ही मनुष्यों में रक्तों में भिन्नता पाई जाती है। कार्ल लैंडस्टीनर जो थे, इन्होंने 1900 ईस्वी में रुधिर वर्ग का पता लगाया था। और इसके लिए एक बात और ध्यान रखिएगा, 1930 में, 30 साल बाद इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
ठीक है, कार्ल लैंडस्टीनर को। सभी मनुष्यों का जो रुधिर है वो समान नहीं होता। रुधिर जो अगर आपको लेना है, रुधिर आधान करना हिंदी में कहते हैं, तभी सफल होता है जब दाता और रुधिर जो देने वाला व्यक्ति है, डोनर जो है, और रुधिर ग्राही जो रिसिपिएंट है, वो दोनों के रुधिर समान होते हैं। लाल रक्त कण में पाई जाने वाली जो ग्लाइकोप्रोटीन है, इसके कारण ही मनुष्यों के रक्तों में भिन्नता पाई जाती है। लेकिन यहाँ पर देखिए सब कुछ सही है, ग्लाइकोप्रोटीन ये सब सही है, जो एंटीजन होता है ग्लाइकोप्रोटीन ये सब सही है, लेकिन यहाँ लाल रक्त कण की जगह श्वेत रक्त कण मैंने यहाँ पर सेट कर दिया, तो ये क्वेश्चन गलत हो गया। कितना मामूली सा एक शब्द है श्वेत, और यहाँ पर लाल लिख दिया तो ये सही हो जाता। तो इतने छोटे स्तर तक आपको जांचना होता है स्टेटमेंट को। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। अव्वल दर्जे के ये प्रश्न है। ऐसे ही प्रश्नों की अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो इसके लिए आप हमारी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। Six three zero seven two eight one two one two हमारे ऑफिस का ये नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप करने पे ज़्यादा जोर दीजिए, इस पर आपको पूरी जानकारी दे दी जाएगी और आप विजिट कर सकते हैं हमारी WEBSITE U P P S C target dot com और हमारा ऐप है IAS PrepAcademy के नाम से, उस पर भी बहुत सारी फ्री चीज़ें हैं, मॉक टेस्ट पड़े हुए हैं पीसीएस का, आरओ का, BEO का, तो आप उसको जाके एक्सेस कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। बाकी बहुत मामूली पैसे में आपको अन्य टेस्ट सीरीज भी मिल सकती हैं, देख लीजिए, कोई दबाव नहीं है, अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। निम्नलिखित में से असत्य कथन की पहचान आपको करनी है। ये जो चार स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट हैं, एक है इनमें से कोई नहीं। रुधिर अणुओं में उपस्थित प्रोटीन्स को प्रतिजन कहा जाता है, एंटीजन अंग्रेजी में कहते हैं, हिंदी में प्रतिजन कहते हैं। दूसरा स्टेटमेंट, पहला स्टेटमेंट तो ये बिल्कुल सही है, जो रुधिर अणु होते हैं, रुधिर अणु में जो उपस्थित प्रोटीन होता है वो एंटीजन होते हैं। प्लाज्मा में उपस्थित प्रोटीन को प्रतिरक्षी यानी एंटीबॉडी कहा जाता है। तो प्लाज्मा में जो होते हैं वो एंटीबॉडी होते हैं, रुधिर अणु में जो होते हैं, भाई रक्त कैसे बना है, रुधिराणु और प्लाज्मा से मिलकर बना है, 50 से 55% क्या है अभी मैंने बताया था। तो इसी तरीके से ये दोनों चीजें जो हैं, ये एंटीबॉडी और एंटीजन, ये स्टेटमेंट सही है। कहाँ होते हैं? प्लाज्मा में प्रोटीन और रुधिर अणुओं में प्रोटीन। अब एंटीजन के प्रकार यहाँ दिया है कि तीन प्रकार के होते हैं, ये गलत है क्योंकि एंटीजन जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एंटीजन ए और एंटीजन बी। ए और बी दो ही प्रकार के एंटीजन होते हैं, तो सी सही इसका उत्तर हो जाएगा, यही गलत है। आगे भी आपको समझ में आ जाएगा। निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए। ए रुधिर वर्ग, एंटीजन ए इसमें पाया जाता है, जो रुधिर वर्ग ए होता है एंटीजन ए पाया जाता है, इसमें एंटीबॉडी बी पाई जाती है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। रुधिर वर्ग बी, एंटीजन बी पाया जाता है, बिल्कुल सही है, और इसमें एंटीबॉडी ए पाई जाती है। ए बी रुधिर वर्ग, कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता, ये गलत है।
यहां पर आपको ध्यान रखना है कि जो ए बी रुधिर वर्ग होता है, ए बी रुधिर वर्ग के मनुष्यों में केवल एक ही प्रकार का एंटीजन होता है। यहां पर दिया है कि कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता, तो ये गलत हो जाएगा, यही उत्तर हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। लेकिन इसमें एक ही प्रकार का एंटीजन होता है, इसलिए केवल इन्हीं वर्ग वाले व्यक्तियों का रुधिर इसमें दिया जा सकता है इनको। इसके अतिरिक्त इसमें जो ओ वर्ग का रुधिर है वो दिया जा सकता है, लेकिन यह केवल अपने ही वर्ग का रुधिर ले सकता है। और जो ओ वर्ग रुधिर है ये एंटीबॉडी ए और बी इसमें पाए जाते हैं, तो वो वर्ग का जो रुधिर है इसमें एंटीबॉडी ए और बी पाए जाते हैं। और इसमें अगर कहा जाए कि कोई एंटीजन पाया जाता है तो नहीं, यहां पर कोई एंटीजन नहीं पाया जाता है। ठीक है, इसके बारे में अगर कहा जाता है कि एंटीजन पाया जाता है तो यह गलत हो जाता। तो इस तरीके से यहां पर एक एंटीजन पाया जाता है, यहां पे लिख रहा है कोई नहीं पाया जाता, तो सी ये सही हो जाएगा इसका उत्तर। गलत कथन यही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए बी रुधिर वर्ग के मनुष्यों को सार्वत्रिक दाता कहा जाता है, सही है। ए बी वर्ग का जो रुधिर वर्ग का मनुष्य जो होता है, रुधिर वर्ग का, उसको सार्वत्रिक ग्राहक कहा जाता है, यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहा जाता है। और जो ओ रुधिर वर्ग का मनुष्य होता है उसे यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। ये उल्टा लिखा हुआ है, इस तरीके से डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ना पहला सही है ना दूसरा। रीसस बंदर के रुधिर में एक विशेष प्रकार के एंटीजन जिसे आर एच एंटीजन या आर एच फैक्टर के नाम से जाना जाता है, इसकी खोज किसने की थी? एक यहाँ पर यह भी उत्तर आपको मिल जाएगा। प्रश्न अगर आप बनाएं कि किसमें हुआ था, रिसस बंदर में। अगर ऊंट दे दिया जाए, भेड़ दे दिया जाए, कुछ भी कर दिया जाए ऐसा, तो रिसस बंदर में हुआ था। और किसने की थी खोज, ये भी आपको यहाँ पर ये प्रश्न है, यही तो आपको बताना ही है। तो ये जो खोज की थी ये लैंड स्टीनर और विनर ने किया था, लैंड स्टीनर और विनर से। सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आर एच फैक्टर रिसस बंदर के रुधिर वर्ग में ये खोजा गया एक विशेष प्रकार का एंटीजन है। ठीक है, वैसे मनुष्य जिनका आर एच जो सीरम जो होता है उसके सीरम के फलस्वरूप गुच्छित हो जाता है उसे आर एच प्लस कहते हैं, और जिनका गुच्छित नहीं होता है, जिसमें ग्रुप्स नहीं, गुच्छा नहीं बनता है, उसे आर एच माइनस कहते हैं। ठीक है, इस पे और भी प्रश्न अभी हम करेंगे। R H plus R H minus, दो व्यक्ति हैं, आर एच प्लस पुरुष है, मेल आर एच प्लस है, और आर एच माइनस स्त्री है, इनकी शादी कर दिया जाए तो इनसे जो बच्चे होंगे उनमें क्या होगा? उनकी प्रथम संतान चाहे वो लड़का हो या लड़की सामान्य होगी।
पहला है उनकी प्रथम संतान लड़का संतान अगर है तो सामान्य होगी, और उनकी प्रथम संतान अगर लड़की संतान है, यहाँ पे इसको ब्रैकेट में कर दें, ऐसे भी कोई दिक्कत नहीं है, तो सामान्य होगी कि उनकी द्वितीय संतान चाहे लड़का हो या लड़की सामान्य होगी। उनकी जो प्रथम संतान है चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की, वो सामान्य होगी, लेकिन अगर द्वितीय संतान फिर से उनको होती है तो उनको दिक्कत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आर एच प्लस पुरुष आर एच माइनस स्त्री से शादी करेगा तो उसमें भ्रूणीय अवस्था में माता के गर्भाशय के अंदर रक्त का थक्का बनने का डर रहता है, जिससे कि गर्भ में उसकी मृत्यु हो सकती है। तो ये ध्यान रखना होता है। तो इसमें एक इंजेक्शन दिया जाता है, शायद आ, मैंने इसमें पढ़ा था कि इसमें एक इंजेक्शन दे दिया जाता है। रक्त के जमने में सहायक होते हैं, पहला फाइब्रोनोजिन, थ्रोम्बिन और तीसरा है कैल्शियम। रक्त का जो जमाव होता है, अगर रक्त का जमाव ना हो तो रक्त बहना बंद ही ना करे, तो रक्त का जमना जो क्रिया है इसमें फाइब्रोनोजिन जो होता है ये प्रोटीन होता है। क्या होता है? ये प्रोटीन होता है। थ्रोम्बिन जो होता है ये विटामिन के का नाम आपने सुना है, इस पर आपने बहुत प्रश्न किया होगा। और कैल्शियम तो आप जानते ही, ये तीनों के तीनों सहायक होते हैं। डी ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाएगा। रक्त प्लाज्मा में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? रक्त जो प्लाज्मा है ये रुधिर का 50 से 55 परसेंट होता है, पहले भी हमने बताया, ये तीसरी बार मैं बताने जा रहा हूं, है ना। तो 50 से 55 परसेंट ये रक्त प्लाज्मा होता है और इस रक्त प्लाज्मा को अगर हम डिवाइड करें तो इसमें सबसे ज्यादा 90 परसेंट इसमें होता है जल, 90 परसेंट इसमें जल पाया जाता है। 6 से 9 परसेंट इसमें देखा जाए तो ये प्रोटीन पाया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। और प्रोटीन, शर्करा, वसा ये सब मिलाकर 6 से 9 परसेंट और 1 परसेंट अकार्बनिक लवण पाए जाते हैं। 6 से 9 परसेंट में प्रोटीन, शर्करा, वसा सब पाया जाता है। तो सबसे ज्यादा इसमें जल होता है 90 परसेंट। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न, रक्त की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ये प्रश्न सब लोग जानते हैं। अगर यहां पर मैं लिख देता अपोहन तो हो सकता है कुछ लोग कंफ्यूज होते। अपोहन की अंग्रेजी जो होती है वो होती है डायलिसिस। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। कृत्रिम विधि से रक्त शोधन करने की जो विधि होती है वो डायलिसिस कहलाती है। और ये समस्या अगर किसी को हो गई तो बड़ा खर्चीला इसका इलाज होता है, हर हफ्ते, हफ्ते में दो बार, जैसा भी दर उसकी होती है डायलिसिस होती है। अब तो कुछ सस्ता भी हो गया है, अब तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी गवर्नमेंट ने ये व्यवस्था कर दी है डायलिसिस की, और नहीं तो फिर बड़े-बड़े शहरों में ही केवल था, खास करके राजधानी शहरों में ही केवल ये हुआ करता था। यदि किसी मनुष्य की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो रक्तदाब क्या होगा? मान लीजिए पहले ये नाली है, इसमें रक्त बहता था, रुधिर वाहिकाएं जो हैं वो नाली की तरह हैं, और अगर ये पतली हो गई तो अब दाब क्या होगा? पतले पाइप में दूर तक जल जाता है कि मोटे पाइप में दूर तक जाता है? जाहिर सी बात है जब जगह कम होगी तो दूर तक जाएगा, यानी दबाव बढ़ जाएगा। सामान्य सा कंसेप्ट है, फिजिक्स लगाइए बायोलॉजी में, ए ऑप्शन इसका करेक्ट है।
चलिए अब करंट अफेयर के प्रश्नों को हम डिस्कस करते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 24 मई 2020 को सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने बी एस सिक्स के लिए एल सेवन श्रेणी के लिए उत्सर्जन मानदंडों को अधिसूचित किया है। बिल्कुल सही है, बी एस सिक्स के लिए एल सेवन श्रेणी के उत्सर्जन मानदंडों को अधिसूचित किया गया है। ध्यान रखिएगा कि एल सेवन श्रेणी किससे संबंधित है। 1000 किलो से अधिक भार वाले चार पहिया वाहनों के लिए एल सेवन श्रेणी की ये व्यवस्था की गई है। तो ऐसा नहीं है, ये 1000 किलोग्राम से नहीं 400 किलोग्राम से अधिक भार के लिए ये की गई है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, केवल एक सही हो जाएगा, ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। चलिए आगे के प्रश्न को हम डिस्कस करते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्वाड्रिसाइकिल एक ऐसा वाहन है जो थ्री व्हीलर के आकार का होता है लेकिन चार पहियों में चलता है। पहला स्टेटमेंट, क्वाड्री का मतलब ही फोर होता है, तो ऐसा वाहन है जो थ्री व्हीलर के आकार का होता है लेकिन चलता है चार पहिए, यानी कि देखने में ये थ्री व्हीलर जैसा लगे कुछ, लेकिन इसमें जो पहिए लगे हों वो चार लगे हों, है ना। तो इस तरीके का भारत में कार्गो परिवहन के लिए क्वाड्रिसाइकिल को अनुमति दी गई है। ये अगला प्रश्न, अगला स्टेटमेंट है। भारत में जो ये दी गई है, ये मतलब उन्नीस, ये क्वाड्रिसाइकिल एक ऐसा वाहन है जो थ्री व्हीलर के आकार का होता है लेकिन चार पहियों चलता है, और इसमें जो कार्गो परिवहन के लिए क्वाड्रिसाइकिल को अनुमति की बात की जा रही है ये सही नहीं है, अनुमति नहीं दी गई है, इसीलिए चर्चा में है कि इसको अनुमति नहीं दी गई है। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, केवल एक सही हो जाएगा। अभी इसको, इस पर टेस्ट किया जा रहा है, कई टेस्टों से गुजरना होगा, उसके बाद में इसको दी जाएगी अनुमति। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में ह्यूमन चैलेंज ट्रायल की घोषणा की। ह्यूमन चैलेंज ट्रायल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है कि इस परीक्षण में वॉलंटियर को कोविड नाइनटीन वायरस के साथ संक्रमित किया जाता है। बिल्कुल सही है, जो ह्यूमन चैलेंज ट्रायल है इसमें पहले संक्रमित किया जाता है, कितना रिस्क है। यह टीका विकास की प्रक्रिया को गति देने के लिए किया जाता है। ऐसे ही टीके, ऐसे ही वैक्सीन नहीं बन जाते, बहुत शोध करना पड़ता है, कई लोग अपनी जान जोखिम में डालते हैं, तब ये जाके हो पाता है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। और टीके का विकास अगर हो गया तभी कोरोना सही होगा, वो भी भविष्य बताएगा कि क्या होगा। अभी बहुत सतर्क रहने की जरूरत है, बिल्कुल लापरवाही मत कीजिएगा। यकीन मानिए कि इसी के साथ जिंदा रहना सीखिए, इसी के साथ काम करना सीखिए। अब ये मत मानिए कि बिल्कुल छह महीने, दो महीने, चार महीने के बाद सब कुछ सही हो जाएगा, क्योंकि ये रिपीट भी कर सकता है। और अभी वैसी भी स्थिति सही नहीं है, छह छह सात सात हजार मरीज रोज बढ़ रहे हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा खेल को औद्योगिक दर्जा प्रदान किया गया है? कौन सा राज्य है? एक राज्य है पूर्वोत्तर का मिजोरम। जो मिजोरम राज्य है वो खेलों के बढ़ावा देने के मामले में, खेलों को बढ़ावा देने के मामले में जाना जाता है। और आपको पता नहीं, जानकारी है कि नहीं कि फुटबॉल के प्रति जो इस राज्य का जो परफॉर्मेंस है फुटबॉल के प्रति इसका जो प्रेम है वो फुटबॉल को और खेलों को ये बहुत संजो के रखता है और बहुत बढ़ावा वहाँ दिया जाता है। भारत का जो शीर्ष फुटबॉल लीग है उनमें से एक यहाँ का सुपर लीग जो इंडियन सुपर लीग है इनमें से इसका भी स्थान है मिजोरम का, और 150 खिलाड़ी इसमें मिजोरम के हैं। ये इंपॉर्टेंट है, छोटा सा स्टेट इतना काम कर जाता है, अच्छा लगता है। अंटार्कटिक इंपल्सिव ट्रांसिएंट एंटीना संबंधित है, एंटिया, ये इसका शॉर्ट फॉर्म है। एंटिया किससे संबंधित है? एंटिया अभी नासा के शोधकर्ताओं ने अंटार्कटिक क्षेत्र में बर्फ से उच्च ऊर्जा वाले कणों का पता लगाया है और शोधकर्ताओं का मानना है कि यह कण समांतर ब्रह्मांड के प्रमाण है। इससे क्या सिद्ध होता है कि ये समांतर ब्रह्मांड के प्रमाण है। जो एंटिया है ये हाई एनर्जी कॉस्मिक न्यूट्रिनो है जो रेडियो पल्सेस का पता लगाता है, जो अंटार्कटिक बर्फ की चादर से उत्सर्जित हो रहे हैं और बर्फ में न्यूट्रिनो अस्केरियन प्रभाव के कारण रेडियो पल्सेस का उत्पादन करते हैं। तो इसका पता किसने लगाया? नासा ने। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। इसरो भारत की है। सीएनएसए कहाँ की है? चीन की। यूरोपियन एजेंसी तो यूरोप की है ही है। कर्मचारी राज्य बीमा कॉरपोरेशन ईएसआईसी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह वित्त मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्त कॉरपोरेशन है। कर्मचारी राज्य बीमा कॉरपोरेशन, क्या ये सही है? पहला, जो ये कर्मचारी राज्य बीमा निगम है ये वित्त मंत्रालय के अधीन नहीं है, ये केंद्रीय एवं श्रम रोजगार मंत्रालय के अधीन ये कार्य करता है, उसके अधीन ये कॉरपोरेशन है। तो पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया। और इसकी स्थापना 24 फरवरी उन्नीस सौ इक्यावन को की गई थी, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ स्थित है? वो न्यू दिल्ली में स्थित है इसका मुख्यालय। तो दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, केवल दो सही हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, विश्व थायराइड दिवस प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। थायराइड बहुत बड़ी समस्या है, कई लोग खूब मोटे दिखते हैं, कई लोग जो लड़कियां हैं उनके बुरा कोई मत मानिएगा, कभी-कभी आपको चेहरे पे बाल दिखेंगे। हार्मोनल चेंज के कारण ऐसा होता है। दो प्रकार की होती है, एक हाइपो होती है, एक हाइपर होती है। हाइपो में कई बार व्यक्ति दुबला हो जाता है, हाइपर में अधिकतर मोटे होने की गुंजाइश रह, मतलब चांसेस रहते हैं। अब इसमें कभी-कभी उल्टा भी हो जाता है, कुछ निश्चित नहीं है। और आजकल का जो खान पान है, आजकल की जो दिनचर्या है, इसके लिए बहुत हद तक जिम्मेदार है। आप लोग इससे बचे रहिए। और कई बार अनुवांशिक भी लक्षण देखे जाते हैं कि पिताजी को, माता माताजी को था, और खास करके महिलाओं में ज़्यादा होता है, पुरुष भी इससे प्रभावित होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो 25 मई को विश्व थायराइड दिवस मनाया जाता है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। हाल ही में सबसे पुरानी ज्ञात कवक गोलाकार बीजाणु की खोज किस देश में की गई?
गोलाकार बीजाणु की खोज जो ये अभी की गई है, ये पश्चिमी कनाडा में की गई है। वहां पर खुदाई चल रही थी, उसी में ये मिला है। और माइक्रोफोलिस सबसे पुराने ज्ञात कवक की यहाँ पे जो खोज की गई है, इसको यूकेरियोट्स के नाम से भी आपसे पूछा जा सकता है। तो कहाँ की गई है? कनाडा में। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न है कि 24 मई 2020 को वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन द्वारा जारी वर्ल्ड स्टील रिपोर्ट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में क्रूड स्टील उत्पादन, यानी कि जो मूल रूप से स्टील जब निकलती है, क्रूड स्टील उत्पादन में पैंसठ प्रतिशत की गिरावट आई है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अभी ये पैंसठ प्रतिशत की गिरावट आई है। अप्रैल 2020 के दौरान भारत का इस्पात उत्पादन 3.13 मिलियन टन था, यानी कि बहुत घट गया है, पैंसठ परसेंट बहुत ज्यादा गिरावट होती है। दूसरा है, चीन ने इस्पात उत्पादन में 1.7 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है। अब ये जो दूसरा स्टेटमेंट है ये गलत है। चीन ने भी गिरावट दर्ज की है। भारत में गिरावट पैंसठ परसेंट है, लेकिन चीन में एक दशमलव सात प्रतिशत है। ठीक है, तो इसने भी गिरावट दर्ज की है, भारत ने भी गिरावट दर्ज की है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला सही है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और चलिए चलते हैं अंतिम प्रश्न की ओर। खुशी होने लगती है ना कि अब झेलने से फुर्सत मिली। क्या ऐसा लगता है आप झेलते हैं इस क्लास को? अगर ऐसा लगता है तो बताइए, इसको बंद कर दें, सजा दे दी जाए इस क्लास को। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? कांगड़ा चाय हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में एक चाय की किस्म है। अभी कांगड़ा चाय चर्चा में क्यों आई है आपको पता चल जाएगा। कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, वहां पे चाय की एक किस्म है, ये पाई जाती है। ठीक है, 2005 में इसको जीआई टैग दिया गया था, ये भी सही है। Indian Council of Medical Research द्वारा कोविड 19 के खिलाफ काम करने वाले फ्रंटलाइन वर्कर्स को कांगड़ा चाय देने का सुझाव दिया गया है, इसी कारण से ये चर्चा में आई है। Indian Council of Medical Research ने हाल ही में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन पर अपनी सलाह को संशोधित किया और अब परिषद एचआईवी रोधी दवाओं के उपयोग पर विचार कर रही है। अब कह रही जो एचआईवी रोधी दवाएं हैं उसका उपयोग करेगी और साथ में वर्कर्स को मतली, पेट दर्द, उल्टी जैसे दुष्प्रभावों का जो सामना करना पड़ता है, उसमें माना जाता है कि कांगड़ा चाय अगर उनको दिया जाए तो वो उससे बच सकते हैं, ऐसा कहा गया है। उपयुक्त सभी सही है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। कैसा लगता है जरूर बताएं। टेस्ट सीरीज के बारे में मैंने बता ही दिया है, टीम की तरफ से निर्देश रहता है, सख्त निर्देश रहता है, मुझे बताना भी होता है। दबाव मेरी तरफ से कोई नहीं है, लेकिन आप लेंगे उसको तो आपको लाभ ही मिलेगा। कारण यह है कि वो एक अच्छी टेस्ट सीरीज है और प्रैक्टिस के बिना तैयारी अधूरी रह जाती है और कई बार ये अधूरापन और इस तरीके से सामने आता है कि आपको साल भर इंतजार करना पड़ता है। बाकी आप समझदार हैं, सब समझते हैं। Thank you, thank you very much, all the best. अच्छा लगेगा लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा उन लोगों तक जिसको जरूरत है इस क्लास की, और ऐसे ही प्यार बनाए रखिए। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपका मन करे तो, और अगर नोटिफिकेशन भी चाहिए कि क्लास कौन सी पड़ी तो जो घंटा वाला बटन है, बेल आइकॉन जिसको बोलते हैं, उसको भी आप क्लिक कर सकते हैं।